मेरे पास एक बर्तन है जिसमें थोड़ा सा पानी है और मेरे पास नमक भी है। मैं थोड़ा सा नमक इस पानी में डालूँगा और फिर इसे घोलने की कोशिश करूँगा। ठीक है, अब नमक घुल गया है। अब प्रश्न यह है कि क्या मैं इस नमक को पानी से अलग कर सकता हूँ या क्या मैं इस पानी को शुद्ध कर सकता हूँ? तो इसका उत्तर है कि एक विधि है जिसके द्वारा मैं यह कार्य कर सकता हूँ और उस विधि को आसवन या distillation कहा जाता है। यहाँ आसवन करने के लिए हमारे पास एक बड़ा बर्तन है जिसके पानी में नमक घुला हुआ है। हम इसे गैस चूल्हे के ऊपर रखकर चूल्हे को जला देंगे और मिश्रण के पानी का वाष्पीकरण शुरू होने का इंतजार करेंगे। तो अब पानी का वाष्पीकरण होने लगा है। अब हमारे पास एक छोटा बर्तन और एक स्टील की प्लेट भी है। मैं छोटे बर्तन को यहाँ रख देता हूँ और स्टील की प्लेट को बड़े बर्तन के ठीक ऊपर लाता हूँ। अब आप क्या देखते हैं? हमें पानी की छोटी-छोटी बूंदें दिखाई दे रही हैं, है ना? लेकिन ये बूंदें कहाँ से आईं? पानी की ये छोटी-छोटी बूंदें छोटे बर्तन में गिर रही हैं। आइए समझने की कोशिश करें कि यहाँ क्या हो रहा है। तो यहाँ दो चीज़ें हो रही हैं, एक वाष्पीकरण और दूसरा संघनन। बड़े बर्तन का पानी वाष्पीकृत हो रहा है और जब यह जल वाष्प स्टील की प्लेट की ठंडी सतह से टकराती है तो वह संघनित हो जाती हैं, वापस तरल में बदल जाती हैं, यानी वापस पानी में बदल जाती हैं और यही पानी हमें छोटे बर्तन में एकत्रित होते हुए दिख रहा है। लेकिन नमक अभी भी बड़े बर्तन में है, नमक वाष्पीकृत नहीं हुआ है, है ना? केवल पानी वाष्पीकृत हो रहा है। नमक की तुलना में पानी बहुत कम तापमान पर वाष्पित होने लगता है, इसलिए नमक बड़े बर्तन में ही रह जाता है और पानी वाष्पीकृत होने लगता है। फिर यह पानी संघनित हो जाता है और यही संघनित हुआ पानी छोटे बर्तन में गिरने लगता है। इस प्रकार हमने पानी को नमक से अलग कर लिया और यह शुद्ध पानी है, शुद्ध जल है, इसमें कोई नमक नहीं घुला हुआ है। इस प्रक्रिया को आसवन कहा जाता है।